बिहार के पूर्व मुख्य मंत्रियों और राजसभा सांसद सुशील कुमार मोदी ने नितीश कुमार के नेतरितों में चल रही महागजबंदन सरकार पर बड़ा हमला बोला है बिहार के पूर्व मामला देखिए इस रिपोर्ट में बिहार के पूर्व मामला देखिए इस रिपोर्ट में बिजेपी ने आडानी मुद्दे पर भी मागजबंदन सरकार पर हमला बोला है मोचा संभालते हुए राजसभा सांसद सुशील मोदी ने कहा कि बहार में जातिय संखर्ष की घटनाओं में तेजी आरी है बिहार के पूर्व उप मुख्य मंत्री और राजसभा सदस सुशील मोदी ने कहा कि उद्योग पती गौतम आडानी के मामले में कॉंग्रेस दोहरा रवया अपना रही है सुशील मोदी ने कहा कि राहूल गांदी भारत जोडो यात्रा के दोरान आडानी समूप पर अनाप शनाप अरोफ लगाते रहे जबकि कॉंग्रेस शासित राजस्थान में मुख्यमंत्री आशोक गहलोत अडानी से सौरे उर्जो शेत्र में 65,000 करोड का निवेश कराने के लिए इसी अडानी समूप को कौडियों के भाव जमीन देने की खोशना करते हैं उन्होंने कहा कि कॉंग्रेसी नहीं बिहार में निदीश कुमार और केरल में वाम मोर्चा सरकार भी अपने यहां पूंजी निवेश के लिए तो अडानी की आरती उतारते हैं लेकिन जब इस समूप को बीजेपी शासत राज्य में कोई काम दिया जाता है तो देश बेच दिया का शोर मचाये जाता है सुशील मोदी ने कहा कि अगर अडानी समू में पेशेवर इमांदारी की काम है तो बिहार सरकार ने इनवेस्टर्स मीज में आजानी के प्रती नीधी को क्यूं आमंतरित किया था निधीश कुमार ने उनसे निवेश की अपील क्यूं की थी तब क्या निधीश कुमार बिहार को बेच रहे थे उन्होंने कहा कि जब आडानी की शेयर संबंदी मामलोग की निगरानी और भारतिय रिजर बैंक कर रहा था तब विपक्षी को चाती पीटने की जरूरत नहीं निधीश की अर्थवेवस्था एमांदार और मजबूत हाथों में है सुशील मोदी ने बिहार में चाती और संप्रदाईक तनाओ की बढ़ती घटनाओ पर चिंता जाहिर करते हुए महागचबंदन सरकार पर आरोप लगाया है उन्होंने कहा कि छपरा में आरजेडी समर् सरकार पर गंभीर आरोप लगाया है कि हत्या के बाद आक्रोश में क्रुधत भीड द्वारा की गई घटनाओं की आड़ में निरपराद लोगों को परिशानी हो रही है अब राधियों को पकड़ने के बज़वाय आम नागरिकों को ही गिरफतार किया ज़ौरा है राजेस के वरिष्ट निता सुशील कुमार मोदी ने सीम नितीश कुमार के खिलाफ तगड़ा अटैक किया है सीम नितीश के साथ लंबे समय तक डिप्टिय सीम रह सुशील कुमार मोदी ने जमकर अपनी भडास मिकाली सुशील मोदी ने बिहार में जातिया और संप्रदाइक तना गरफतारी नहीं हुई है जबके इस घटना के बाद से ही पूरे इलाके में भारी तनाव है। टीवी बिहार के साथ नमस्कार।